हलो फ्रेंड्स आपका MMK Study के दस्वी कक्छा के गड़ती में स्वागत है दोस्तों आज हम प्रसनावली दोडी का ध्यन करेंगे अगर आपको वीडियों अच्छी लगे तो लाइक, सेर, कमेंट जरूर कीजिए और हमारे यूटूब चैनल MMK Study को सस्क्राइब कीजिए बिल आइकान को प्रिस कीजिए ताकि आपको नए वीडियों का नोटिफिकेशन मिलता रहा है चलिए वीडियों सुरू करते है देखिए क्विस्टन क्या दिया गया है निम्न लिखित परतेक परस्ण में बहुपद PX को बहुपद GX G से भाग दीजिए और भागफल तथा सेशफल ग्यात कीजिए तो इसमें देखिए पहला क्विस्टन है PX इक्वल टू X पलस 3X स्क्वाइर माइनस 1 तथा GX इक्वल टू 1 पलस X यानि PX में जो है GX से भाग देना है तो अब देखिए क्या करेंगे इसमें देखिए क्विस्टन है यह है PX X पलस 3X स्क्वाइर माइनस 1 और GX इक्वल टू 1 पलस X तो पहले देखिए इसको लिख लेंगे इसको सीरियल से लिखेंगे और वही करमें 3 X स्क्वाइर पलस X माइनस 1 इसमें भाग देना है आपको इसमें भाग देना है देखिए 1 पलस X लिखा है तो X पलस 1 लिख सकते हैं इसको अब देखिए इसमें जब भाग देंगे इस से इसमें तो क्या किया जाएगा देखिए यह यह गुडांग देखे 3 X स्क्वाइर आना चाहिए इसमें कितने संख्या से गुडा करें कि यह इसके बरावर हो जाए तो क्या करते हैं देखिए इसमें अगर हम 3 X से गुडा करेंगे तीन और एक्स का गुड़ा करेंगे तीन एक्स का गुड़ा करेंगे तीन एक्स का गुड़ा करेंगे तो यहां पर हम ले जाएंगे तीन एक्स का गुड़ा करेंगे तीन एक्स का गुड़ा करेंगे तीन एक्स का गुड़ा करेंगे ये माइनस ये माइनस ये आपका कड़ जाएगा अब उसके बाद देखिए क्या होगा माइनस थ्री एक्स है हो गया ये और प्लस एक्स ये घटेगा तो जाएगा माइनस दो एक्स और इसके बाद कितना है माइनस एक तो अब देखिए यहां पर माइनस आ गया है तो यहां मा माइनस दो यक्स, फिर इससे गुड़ा करेंगे, माइनस दो, अब उसके बाद देखिए, यहां देखिए, माइनस दो से यक्स में गुड़ा करेंगे, माइनस दो यक्स, माइनस दो से एक मुड़ा करेंगे, माइनस दो, अब उसके बाद इसका चिन न बदाल जाएगा, आप देखिए इसमें लिखेंगे भागफल भागफल इक्वल टू कितना गया 3X-2 और शेजफल इक्वल टू यही पूछ रहा है भागफल और शेजफल गयात कीजे तो शेजफल इक्वल टू कितना है 1 यह हो गया आपका answer अब उसके बाद देखिए दूसरा question को कौन सा है देखिए पी एक्स इक्वल टू एक्स पावर 3 पलस 3 एक्स स्क्वाइर माइनस 12 एक्स प्लस 4 और जी एक्स इक्वल टू एक्स माइनस 2 अब देखिए फिर क्या करेंगे इसमें इसमें भी देखिए दिया गया है पी एक्स इक्वल टू एक्स क्यूब पलस 3 एक्स स्क्वाइर पलस माइनस 12 एक्स पलस 4 और जी एक्स इक्वल टू एक्स माइनस 2 दिया गया इसमें देखिए एक्स पावर 3 पलस 3 एक्स स्क्वाइर माइनस 12 एक्स पलस 4 अब इसमें देखिए हम भाग देंगे किस से X-2 से भाग देंगे अब यहाँ देखिए लिग देता हूँ अब कितनी बार जाएगा देखिए यह पर X की एक घाते यह X की 3 घाते तो हो जायगा X की 2 घात बार जायगा यह से इसमें उगड़ा करेंगे यक्स घाते तीन फिर इससे इसमें उकड़ा करेंगे माइनस दो में तो जाएगा माइनस दो यक्स स्क्वार उसके बाद देखे घटा देंगे माइनस ये पलस हो जाएगा ये कड़ जाएगा अब देखें दोनों संख्या प्लस होगी तीन यक्स स्क्वार उपर है दो यक्स स्क्वार नीचे दोनों प्लस हो गया तो जोड़ जाएगा पांच यक्स स्क्वार और इसके बाद इसको जो बची हुई संख्या 6 है इसको हम आगे लिख देंगे अब देखिए क्या करेंगे अब देखिए यही लाना है हमें इसमें कितनी संख्यासी उगला करें कि यही आ जाए तो जाएगा देखिए प्लस लगायागे ना तो प्लस पांच बार तो जाएगा यक्स की एक घाट बार जाएगा नहीं माइनस दस एक्स हो जाएगा माइनस दस एक्स और वो बचा रहेगा उसके बाद देखिए यह घटा देंगे माइनस यह जाएगा प्लस यह देखिए एक प्लस एक माइनस ही जाएगा उसके बाद देखिए बारा एक्स में से दस एक्स घटेगा तो जाएगा माइनस दो एक्स और प्लस फूर लिखेंगे इसको अब देखें माइनस यहाँ पर आ गया तो माइनस बार जाना ही जाना है आप कितने से गुड़ा करेंगे इसके बराबर है देखें दो से दो से एक्स में उगड़ा करेंगे माइनस दो एक्स माइनस बार गया माइनस होगा और माइनस दो से माइनस दो में उगड़ा करेंगे पलस चार हो जाएगा अब घटा देंगे यह हो जाएगा प्लस यह हो जाएगा माइनस एक प्लस एक माइनस संख्या बराबर कर जाएगा एक प्लस एक माइनस संख्या बराबर कर जाएगा आपका जीरो आ गया तब यहां लिखेंगे क्या भागफल भागफल इक्वल टू एक्स इसक्वाइर पलस 5X माइनस 2 सेशफल इकल टू सेशफल इकल टू आगे आपका 0 तब यहाँ देखे जब सेशफल इकल टू 0 आ जाता है तो यहाँ आप लिख सकते हो GX PX का एक गुड़न खंड है PX का गुड़न खंड है यह आपका एंसर हो गया अब देखिए अगमबरतीन देखो क्या दिया गया P T इकल टू T की पावर 3 माइनस 3 T स्क्वार माइनस T पलस 3 G T इकल टू T स्क्वार माइनस 4 4 T और पलस 3 यह देखिए दिया गया है इसको कैसे लगाएंगे एकदम उसी परकार से लगाएंगे पलस 3 अब इसमें भाग देंगे किससे T की पावर 2 माइनस 4 T पलस 3 अब देखिए कितनी घात बार जाएगा इसमें 2 घात इसमें 3 घात खाली T बार जाएगा T से इसमें गुड़ा कीजे T की पावर 3 फिर इसमें गुड़ा कीजे minus 4T square हो जाएगा फिर इससे T से 3 में गुड़ा करेंगे हो जाएगा plus 3T अब देखिए यहां यह minus यह जो है plus हो जाएगा यह minus इसको घटाते हैं तो यह देखिए यह plus यह minus संखे बराबर कर जाएगा उसके बाद देखिए इसमें क्या होगा यह minus 3T square है यह plus 4T square हो गया तो यह घटेगा तो यह खाली T square होगा plus आएगा ना plus नहीं लिखा जाता उसके बाद देखिए minus T है minus 3T है तो minus 4T हो जाएगा और plus 3 लिखा जाएगा उसके बाद देखिए कितनी घात बार जाएगा इसमें देखिए वही चीज यहाँ पर आगया है तो प्लस एक बार जाएगा एक बार ले जाओ गुड़ा करण भी वही आएगा minus 40 प्लस 3 यह देखिए आपका सून आगया तो अब क्या लिखेंगे इसमें भाग फल इक्वल टू भाग फल इक्वल टू टी प्लस वन शेज फल इक्वल टू जीरो अब यहाँ लिख सकते हैं जी टी पी टी का गुड़ान खंड है जब सेज फल सून आ जाए तो यह लिखा लिख दिया किजिए भुड़ान खंड है अइन्सोर हो गया अब अगला कुछ्चन देखिए उसी का चगता है यह लिखा है पी एक्स इक्वल टू एक्स पावर फोर प्लस वन जी एक्स इक्वल टू एक्स प्लस वन यानि इसमें PX में GX से भाग देना है तो PX पहले लिख देता हूँ X पावर 4 प्लस 1 अब इसमें भाग दीजिए X प्लस 1 से अब देखे कितनी घात बार जाएगा तीन घात बार जाएगा X घाते तीन घात ले जाएगा यहां गुड़ा कीजिए X घाते 4 हो जाएगा अब इसके बाद देखे X से गुड़ा करेंगे तो X अब यहां अलग से लिखा जाए X पावर 3 अब यहां देखे यह माइनस हो गया घटाएगे तो यह माइनस हो गया और X की घाते दो बार इसके गुड़ा करेंगे यही आएगा तो माइनस X स्क्वार से X में गुड़ा करेंगे माइनस X पावर 3 इससे गुड़ा करेंगे एक में तो माइनस X स्क्वार इसको अलग लिखा जाएगा क्योंकि इसे कोई mail जोल नहीं हो रहा है तो अब क्या करेंगे इसमें ये घटा देंगे ये plus ये plus ये कड़ जाएगा अब x square बचा ये x square पहले लिख देंगे plus ये बाद में अब देखें कितने से गुड़ा करें इसमें इसमें x से गुड़ा करें ये हो जाएगा plus x और बटे उसके बाद घटा देंगे इसमें ये हो जाएगा minus ये भी minus ये कड़ जाएगा अब minus x पहले लिखेंगे और plus ये बाद में अब देखें कितनी घट बार जाएगा सिर्फ खली एक बार जाएगा minus एक बार इसमें गुड़ा करेंगे तो minus x फिर minus इसमें गुड़ा करेंगे तो जाएगा minus 1 अब उसके बाद देखें ये घटा दीजे ये plus ये plus ये कड़ जाएगा ये देखें दोनों जुड़ जाएगा आएगा सेशपल 2 तो आप लिखिए यहाँ पर भागफल इकुल टू भागफल इकुल टू आएगा आपका x पावर 3 minus x स्क्वार पलस x minus 1 ये आया है और सेशपल इकुल टू कितना आया है सेशपल बराबर 2 ये आपका एंसर हो गया देखें क्विस्टन नंबर 5 है पी एक्स इकुल टू x पावर 3 पलस x स्क्वार minus 2 x पलस 1 g x इकुल टू x पलस 3 तो इसमें देखो पी एक्स में g x से भाग देना है तो लिखेंगे x पावर 3 plus x स्क्वार minus 2 x पलस 1 इसमें भाग देना है x पलस 3 से तो इसमें कई घाद बार जाएगा देखिए x की दो घाद बार ले जाएए x की दो घाद बार ले जाएए इसमें गुला कीजिए x गाते 3 हो जाएगा x स्क्वार से x में गुला करें x गाते 3 X square से 3 में गुड़ा करेंगे प्लस 3 X square यह हो गया ना उसके बाद देखे घटा देंगे माइनस यह माइनस यह कड़ जाएगा अब इसके बाद देखे इसको घटाएंगे यह घट जाएगा प्लस एक मानस होगा माइनस 2 X square फिर जो है इसमें इसको लिख देंगे माइनस 2 X और प्लस एक भी उतार देंगे इसे अब उसके बाद कितनी बाद जाएगा माइनस से तो माइनस लगा देंगे इसको X यह से बाद जाएगा माइनस 2 X 2 माइनस 2 X से X में उकुड़ा करेंगे माइनस 2 X square जाएगा प्लस यह जो है पड़ जाएगा आपका अब यहां देखिए प्लस चे यक्स दो यक्स है हो जाएगा चार यक्स एक प्लस एक माइनस घटेगा और प्लस कितना है एक आगे अब देखिए प्लस बार जाएगा चार बार जाएगा चार से चार बार जाएगा चार से इ में गुड़ा की ये हो जाएगा 12 अब इसके बाद है कि घटा दिये माइनस माइनस ये कड़ जाएगा ये आएगा आपका माइनस 11 शेश पल आ गया माइनस 11 अब लिखेंगे इसमें भाग फल इक्वल टू भाग फल इक्वल टू एक्स स्क्वार माइनस 2x plus 4 और 6 फर इक्वल टू 6 फर इक्वल टू हो गया माइनस 11 यह answer हो गया उसके बाद देखिए अगला question चठा है यह है Px इक्वल टू 7x स्क्वाइर माइनस 2 2 root 8 x माइनस 6 और Gx इक्वल टू x माइनस रूट 2 देखिए इसको लिखेंगे 7x स्क्वाइर माइनस 2 root 8 x माइनस 6 देखिए root 8 को लिखा जा सकता है देखिए under root 8 को आप लिख सकते है 2 गुले 2 गुले 2 इसमें 2 का जोड़ा बन जाते है निकल जाएगा बाहर 2 का नहीं बन लाए यह अंदर रह जाएगा 2 root 2 लिख सकते हैं तो हो जाएगा 7x स्क्वाइर माइनस अब देखिए root 2 root 2 है न 2 से 2 में गुलागे 4 उसके बाद यह हो जाएगा root 2 x माइनस 6 अब इसमें भाग दीजिए किस से x माइनस root 2 से अब देखिए कितनी घात बर जाएगा 7 यहाँ ना 7 बर जाएगा और x की एक घात बर जाएगा x बार इससे इसमें गुलाग करेंगे 7x स्क्वाइर अब इससे इसमें गुलाग करेंगे यह हो जाएगा minus 7 under root 2 x अब यह देखिए घाता देंगे minus यह हो जाएगा प्लस यह कड जाएगा उसके बाद देखिए root 2 root 2 दुनों में न एक जो है 4 इसका गुलाग के इसका 7 है तो 7 में से 4 घटा देंगे यह plus यह minus है यह हो जाएगा 3 root 2 x उसके बाद इसको लिखेंगे minus 6 अब देखिए कितनी बार जाएगा आप यह देखिए plus है plus बार ले जाएगे 3 root 2 बार ले जाएगे 3 root 2 क्योंकि इसमें इसमें गुला करेंगे इसके बराबर आजाएगा इसका देखिए गुला कीजिए इसमें 3 root 2 x अब इसका इसमें गुला करेंगे कितना आएगा और minus है ना minus देखिए 3 root 2 का root 2 में गुला करेंगे दो जाएगा, दो तियाँ छे, छे हो गया, अब उसके बाद देखिए, घटा देंगे, माइनस, यह पलस, यह कड़ जाएगा, यह भी कड़ जाएगा, आपका आउगे सून, तो आप देखिए, भागफल के आगया, भागफल इक्वल टू, सेवन एक्स, पलस थिरी, रूट सेवन एक्वल टू, सेवन एक्वल टू, सेवन एक्वल टू, जीरो, तब आप लिख सकते हो, जी एक्स, पी एक्स का, गुड़न खंड है, यह हो गया, एंस्वर, धन्यवाद, अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, कुछ और कुछन के साथ, तब तक लिए धन्यवाद,